Hello friends, welcome back to Aar Fragrances YouTube channel. और आज हम शुरू करने वाले unboxing Albait Aldimashqi के Tam Dao EDP perfume की। तो दोस्तों Albait Aldimashqi जो है वो मैंने आपको बताया था अपनी लास्ट वीडियो में भी। अगर आप चाहें तो हमारा चैनल विजिट कर सकते हैं Aar Fragrances dot com और वहाँ पर देख सकते हैं वीडियोस। Albait Aldimashqi की काफ़ी सारी फ्रेगरेंसेस की अनबॉक्सिंग हमने की हुई है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लियरली लिखा गया है Tam Dao EDP और एक स्टिकर और लगा है स्पेशल। तो मैं आपको अनबॉक्स करने से पहले काफ़ी सारी चीज़ें बता देता हूँ। दोस्तों Albait Aldimashqi की एक पैकेजिंग ये आती है, ये जैसे एवेंटस का क्लोन है तो इन्होंने यहाँ पे एवेंटस का स्टिकर लगा दिया। मतलब ये जो भी परफ्यूम्स बना रहे हैं अपने, उसका जस्ट एक स्टिकर लगा देते हैं, प्रिंट नहीं करते हैं बॉटल पर नाम उसका पर्टिकुलरली, सिर्फ एक स्टिकर लगा देते हैं जो भी जिस परफ्यूम से इंस्पायर्ड है जिसका क्लोन है। तो जैसे आप देख सकते हैं ये इनकी रेगुलर सीरीज़ है, मतलब आपको जो भी ये फ्रेगरेंस मिलेगी मतलब इस तरीके की पैकेजिंग में वो अंडर टू थाउजेंड रहेगी। और इस तरीके की हार्ड क्वालिटी बॉक्स में, मतलब ये इनके थोड़े से महंगे परफ्यूम्स हैं। आ, जैसे आप यहाँ पे स्पेशल लिखा है तो ये Tam Dao EDP से इंस्पायर्ड या उसका क्लोन है। तो डिप्टिक के Tam Dao EDP से इंस्पायर्ड या उसका क्लोन है, क्लियरली आपको नाम से ही पता लग रहा है। और जो इन सभी बॉक्सेस की जो मतलब जो इन सभी बॉक्सेस में फ्रेगरेंसेज आती है उनका प्राइस रेंज रहने वाला है अंडर थ्री थाउजेंड, तीन हज़ार के आसपास आपको इस पैकेजिंग बॉक्स वाली फ्रेगरेंसेस मिलेंगी। एक और आपको दिखाता हूँ क्राइटेरियन का क्या है, आप देख सकते हैं एक और परफ्यूम यहाँ पर लिखा है, ये जैसे एलिजियम का क्लोन है, रोज एलिजियम का, तो उन्होंने लिखा है एलिजियम पफा नीश। तो अब हमारे पास तीन कैटेगरी हैं Albait Aldimashqi की, मतलब जिन पर ये काम कर रहे हैं। सबसे जो बेसिक रेंज जो रेगुलर सीरीज है इनकी वो आती है अंडर टू थाउजेंड, जिसमें काफ़ी सारी फ्रेगरेंसेस के क्लोन्स मिल जाएंगे आपको। वन मिलियन हो गया, लानो डिलोम हो गया, स्पाइस बॉम्ब एक्सट्रीम हो गया, दी वन मैन हो गया, डोल्चे एंड गबाना का दी वन मैन EDP। तो ये सभी इस पैकेजिंग में आएंगे जियो 75 ml में अंडर टू थाउजेंड में आपको मिल जाएंगे। उसके बाद आती है इनकी स्पेशल सीरीज़ जिसके पीछे स्टिकर लगा होगा, तो ये अंडर थ्री थाउजेंड सभी पैकेजिंग में जो रहेंगी फ्रेगरेंसेस वो थ्री तीन हज़ार के आसपास मिल जाएंगी। लेकिन जो नीश वाले ये और ज़्यादा एक्सपेंसिव हैं इसके कंपैरिजन में। जैसे रोजा एलिजियम का क्लोन है तो इनका प्राइस रहने वाला है अंडर थर्टी फाइव हंड्रेड, मतलब बत्तीस, तैंतीस सौ, चौंतीस सौ, पैंतीस सौ, मतलब तीन हज़ार से ऊपर ऊपर रहेगा इनका बजट। तो दोस्तों ये पैकेजिंग के बारे में मैंने आपको बता दिया और प्राइस रेंज के बारे में। तो अभी आज जो हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं वो अनबॉक्सिंग करेंगे Tam Dao EDP की। तो इनको रखते हैं साइड में। तो दोस्तों हार्ड क्वालिटी के बॉक्स का यूज़ किया गया है। जो इनकी रेगुलर सीरीज़ आती है इसकी पैकेजिंग मुझे ज़्यादा अच्छी नहीं लगती, चीप टाइप का बॉक्स लगता है पेपर का और इतना सिक्योर भी नहीं लगता है। बट जो ये पैकेजिंग आती है इनकी थोड़ी सी महंगे वाले परफ्यूम्स Albait Aldimashqi के, इनकी पैकेजिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है और हार्ड क्वालिटी के कार्डबोर्ड के बॉक्स का यूज़ किया जाता है। नीचे भी आप देख सकते हैं लिखा है प्रीमियम क्वालिटी और सामने से आप देख सकते हैं Albait Aldimashqi लिखा हुआ ओदी पफा 75 ml।
और पीछे आप देख सकते हैं काफ़ी सारी डिटेल्स हैं यहाँ पर भी, Tam Dao EDP special made in UAE. अब जल्दी से बॉटल को बाहर निकाल लेते हो और आज सारी बात करेंगे ये डिप्टिक के Tam Dao EDP से कितना इंस्पायर्ड, कितना क्लोज है, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है, जूस क्वालिटी कैसी है, सारी बात करेंगे आज इस video में। दोस्तों सेलोफेन हमने हटा दिया, आप क्लियरली देख पा रहे हैं सारी डिटेल्स, और बॉटल को भी बाहर निकाल लेते हैं। और दोस्तों ये बॉटल अब हमारे सामने आ गई है। काफ़ी ज़्यादा आई कैचिंग बॉटल लगती है इनकी मुझे, बहुत ही प्रीमियम बॉटल है। सभी बॉटल्स का ऑलमोस्ट एक जैसे डिज़ाइन होता है। जो रेगुलर सीरीज़ की बात करी थी मैंने, इनकी जो ये बॉटल आती है थोड़ी सी इसके साइज़ में थोड़ी सी छोटी होती है, लेकिन जो बड़े बॉक्सेस में आती हैं ये बॉटल थोड़ी सी साइज़ में बड़ी होती है, बट जूस क्वांटिटी आपको 75 ml ही मिलेगी सभी फ्रेगरेंसेस में। ये भी 75 में आती है और बड़े बॉक्स में जो आती है ये भी 75 ml में ही आती है। तो इसकी मुझे बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है, आई कैचिंग बॉटल है। Albait Aldimashqi का लोगो, ये आप ये पैच लगा हुआ है प्लास्टिक का, ये देख सकते हैं, ये Albait Aldimashqi का लोगो है एक्चुअली। और नीचे आप एक स्टिकर देख सकते हैं 75 M L Eau de Parfum made in UAE. और इसकी कैप भी काफ़ी ज़्यादा आई कैचिंग और अच्छी क्वालिटी की कैप है, भारी कैप है थोड़ी सी। और Albait Aldimashqi का लोगो आप देख सकते हैं। एटोमाइज़र की क्वालिटी देख लेते हैं, साथ ही साथ मैं आपको जूस क्वालिटी की भी बात बताऊंगा। स्प्रेयर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, स्मूथ स्प्रेयर है। और दोस्तों क्या कमाल की fragrance है, मतलब मज़ा ही आ गया। Albait Aldimashqi ऐसे ही पॉपुलर नहीं हो रहा है मार्केट में, काफ़ी ज़्यादा अच्छी जूस, मतलब मैं थोड़ा सा स्पीचलेस हो गया। और काफ़ी अच्छी जूस क्वालिटी है इनकी fragrance की। और क्लियरली ये मुझे Tam Dao EDP की ही याद दिला रहा है। मतलब Tam Dao EDP भी मैंने वियर किया है बहुत टाइम, और ये इतना एक्सपेंसिव perfume है, सिर्फ 75 ml आपको सोलह सत्रह हज़ार रुपये का मिलता है, इतना एक्सपेंसिव है। तो बहुत ही मुश्किल से, बहुत ही कम लोग इसे अफोर्ड कर पाते हैं Tam Dao EDP को। वहीं इन्होंने Albait Aldimashqi ने अपना 75 ml का Tam Dao EDP से इंस्पायर्ड perfume बना दिया है। तो बिल्कुल सच में वही फील दे रहा है। मैं इसके अंदर वही मतलब वुडी नोट्स को सबसे ज़्यादा फील कर पा रहा हूँ। बहुत ही मज़ा आ रहा है, मतलब स्निफ करने के बाद वही हाई क्वालिटी fragrance जैसे Tam Dao EDP में फील कर पाता हूँ, sandalwood, cedar जैसी नोट्स को प्रोमिनेंट फील कर पा रहा हूँ। साथ ही साथ बेस में आपको इसमें जिंजर वनीला जैसी नोट्स को भी फील कर पाएंगे। तो दोस्तों ये Tam Dao EDP से काफ़ी ज़्यादा क्लोज है, मतलब मज़ा ही आ गया इसको स्निफ करने के बाद। और अभी तक मेरे हिसाब से मैंने कोई Tam Dao EDP का क्लोन अभी तक ट्राई नहीं किया है। Albait Aldimashqi brand ये काम बखूबी अपना कर रहा है। बहुत जल्दी जल्दी जो fragrance हाइप हो रही है मार्केट में, जो ज़्यादा फेमस हो रही है और जो ज़्यादा बिक भी रही है, अगर ऐसी कोई fragrance बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है डिज़ाइनर या नीश ब्रांड में, तो ये बहुत जल्दी जल्दी उन सभी फ्रेगरेंसेस के क्लोन और इंस्पायर्ड perfume market में उतार रहे हैं अपने ब्रांड के नाम से Albait Aldimashqi के। तो Tam Dao EDP जो नहीं अफोर्ड कर सकते बिल्कुल ट्राई कीजिए Albait Aldimashqi का Tam Dao EDP, बहुत ही अच्छी fragrance क्वालिटी है और स्प्रे क्वालिटी भी काफ़ी स्मूथ है। बहुत मज़ा आ रहा है इस fragrance को स्निफ करने के बाद। और दोस्तों अब जल्दी से परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं और वेदर की बात। पहले वेदर की बात करते हैं दोस्तों, Tam Dao EDP जो है थोड़ा सा ठंडे दिनों के लिए ज़्यादा प्रेफर रहेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि आप इसे गर्मियों में नहीं लगा सकते, लगा सकते हैं। थोड़ा सा ओवर पावरिंग लग सकता है आपको डायरेक्ट सनलाइट में, आउटडोर जैसी सिचुएशन में अगर टेम्परेचर हाई रहेगा। मेरा जो मतलब जो इसका अप्रोप्रिएट वेदर है वो रहेगा स्प्रिंग का और फॉल का, मतलब कम ठंडे दिनों का, जैसे कम सर्दियों में और कम गर्मियों में, स्प्रिंग और फॉल में। विंटर में ये इतना ज़्यादा परफॉर्म करता नहीं और गर्मियों में भी ये उतना ज़्यादा अच्छा आपके ऊपर लगेगा नहीं। तो स्प्रिंग और फॉल ही अप्रोप्रिएट वेदर है। बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस की Albait Aldimashqi के Tam Dao EDP की। Tam Dao EDP की एक सेपरेट video हमने बनाई थी, unboxing video, वो आप जाकर देख सकते हैं। इसकी परफॉर्मेंस की बात करें Tam Dao EDP तो ये लॉन्ग लास्टिंग perfume नहीं है, ठीक ठाक प्रोजेक्शन सी आज और ठीक ठाक इसकी longevity. तब भी ये fragrance इतनी ज़्यादा बिक रही है शाहरुख खान की वजह से। आपको पता ही होगा वो ये fragrance वियर करते हैं, ऐसा उन्होंने बताया था एक video में, मतलब शाहरुख खान ने नहीं बताया, बट काफ़ी सारी शॉर्ट्स ऐसे वायरल हैं कि वो यही fragrance यूज़ करते हैं। तो दोस्तों अगर Tam Dao EDP वाला फील बजट में आपको चाहिए तो Albait Aldimashqi Tam Dao EDP आप ट्राई कर सकते हैं। इसका Decant Retail Pack दोनों हमारे पास अवेलेबल हैं। बात कर लेते हैं Albait Aldimashqi के Tam Dao EDP की प्रोजेक्शन सियाज की। तो Tam Dao EDP का प्रोजेक्शन सियाज की बात करें तो ठीक ठाक प्रोजेक्शन सियाज है इसका। Tam Dao EDP भी खुद इतना लॉन्ग लास्टिंग perfume नहीं है, ठीक ठाक है, moderate longevity, moderate projection sillage. वैसे ही Albait Aldimashqi का प्रोजेक्शन सियाज भी ठीक ठाक है। दो घंटों का प्रोजेक्शन सियाज आपको इजीली मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा रहेगा। और लॉन्ग लास्टिंग की बात करें longevity की, तो छः से सात घंटे लॉन्ग लास्टिंग भी ये रहेगा इजीली आपकी स्किन पर भी और आपके कपड़ों पर भी। Tam Dao EDP जो बिक रहा है वो बिक रहा है शाहरुख खान की वजह से और अपनी स्मेल की वजह से। मतलब इसकी इतना हाई क्वालिटी सेंट है ये, इतनी अच्छी fragrance क्वालिटी है इसकी, तो मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है एयर में जब लोग इसे स्निफ करते हैं तो। तो आपको काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट्स मिलेंगे, आप काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव भी लगेंगे अगर आप इस fragrance को वियर करते हैं। तो Albait Aldimashqi बिल्कुल ट्राई कीजिए। इवन ये बिल्कुल भी सिंथेटिक नहीं लग रहा है मुझे, काफ़ी ज़्यादा क्लोज है डिप्टिक Tam Dao EDP के। तो बिल्कुल ट्राई कीजिए। इसकी परफॉर्मेंस, इसका बजट, इसका प्रोजेक्शन से आज मैंने ऑलमोस्ट आपको सभी कुछ बता दिया है, तो बिल्कुल ट्राई कीजिए। सबसे पहले आप इसका Decant तो ज़रूर लेकर ट्राई कीजिए ताकि आपको आइडिया हो सके ये fragrance कैसी है। तो दोस्तों ये थी आज की unboxing video Albait Aldimashqi के Tam Dao EDP की। मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट video में।